हेलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एललबी सेकेंड सेमेस्टर के पेपर थर्ड मुस्लिम लौ फैमिली लौ सेकेंड से रिलेटेड क्वेश्चन एंड एंशर की बात करेंगे इस वीडियो में ठीक है question के साथ-साथ answer बताएंगे ठीक है इन questions को मैंने write किया हुआ है और questions के साथ-साथ answer भी बताया है ठीक है तो इस video को आप पूरा देखिए सारे questions देखिए important questions हैं सारे MCQ से ही related है MCQ से ही उठाय हुए questions है वीडियो बहुत बड़ी हो जाती थी इसलिए मैंने इस तरीके से आपको अभी तरीका आपको दिखेगा कि किस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ question रहेगा question के साथ answer रहेगा तो वीडियो को पूरा देखिएगा और question पढ़िए ध्यान से फिर उसके बाद उत्तर तैयार कर लिजिए learn कर लिजिए ठीक है क्योंकि exam बहुत नजदीक है ठीक है तो आप लोग परवाही ना करें वीडियो को पूरा देखे सारे questions देखें और अपने friends को भी ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि सारे student सारे आपके friends लोग भी जो है exam की तैयारी कर सकें अच्छे से ठीक है तो अब हम चलते हैं questions की तरफ तो वीडियो को लाइक करिए चैनल पर पहली बारा है सब्सक्राइब कर लीजिए और notification पाने के लिए bell on कर लीजिए चलिए बात करते हैं questions की तो हमारे साथ अंतक वीडियो में बने रहीएगा question number पहला कहता है कि पैगंबर मुहम्मद साहब का जन्म हुआ था तो याद रखिएगा पांसो सत्तर इसवी में हुआ था बहुत important questions है और MCQ से ही उठाई हुए questions हैं और answer भी ठीक हैं तो आपको लपरवाही नहीं करनी है वीडियो important है आपके लिए तो इसकी मत करिएगा पैगंबर मुहम्मद साहब का जन्म हुआ था पांसो सत्तर इस भी में question दूसरा क्या कहता है पैगंबर मुहम्मद साहब के पिता का नाम था तो क्या नाम था पिता का अबुदुल्ला पैगंबर मुहम्मद साहब के पिता का नाम अबुदुल्ला था याद रखिएगा question number 3 कहता है पाइगंबर मुहम्मद साहब की माता का नाम था क्या नाम था भईया आमीना क्या नाम था अमीना question number 4 कहता है मुस्लिम बिधी में कुरान उतरने का काल है तो कुरान उतरने का काल जो है वो 622 इसवी से 622 इसवी से important questions है वीडियो को पूरा देखे इसकी मत करिया और अपने प्रेंट्स के बीच इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सेयर करें और वीडियो को पूरा देखें सारे questions देखें question number 5 कहता मुस्लिम वयक्तिक विधी मतलब सरियत अधिनियम संपुन भारत में किस वर्स से लागू हुआ तो किस वर्स से लागू हुआ वर्स 1937 से लागू हुआ याद कलीजे ठीक वर्स 1937 से लागू हुआ था ठीक question number 6 कहता है question number 7 कहता है सरियत अधिनियम में कौन सी धारा सरियत अधिनियम में मुसल्मानों पर वयक्तिक विधी के लागू हुने के संबंद में प्रावधान करती है तो धारा दो में ठीक धारा दो में क्विश्चन नमबर एट क्या कहता है कि सरीयत अधिनियम का उद्देश है कि भारत में रहने वाले सभी मुसलमानों पर मुसलिम विधी लागू हो और सुद्ध मुसलिम विधी के विरुद जो प्रचलीत रिवाज और प्रथाएं हो वे समाप्त हो जाएं ये कठन सत्य है या फिर असत्य है आपको बताना है तो याद रखिएगा सत्य कठन है ठीक है क्विश्चन नमबर इट में जो है कठन सत्य है या सत्य क्या था सत्य था ठीक है म Ray कत्व नमबर नाइन क्या कहता है ऐसी विधी जो river निश्चित भूभाग में रहने वाले सभी व्यक्तियों पर लागू ना होकर केवल उन व्यक्तियों पर लागू होती है जो किसी संप्रदाय या धर्म विशिस के अनुयाई होते हैं ऐसी विधी को कहते हैं तो ऐसी विधी को क्या कहते हैं वयक्तिक विधी कहते हैं साट में देखिए कि ऐसी विधी जो किसी निश्चित भूभाग में रहने वाले सभी विक्तियों पर मतलब जो भूभाग में रहने वाले विक्तियों पर लागू ना हो करके ठीक केवल उन विक्तियों पर लागो होती है जो किसी संप्रदाया धर्म विशेश के अलुयाई होते हैं ठीक तो ऐसी विधी को वयक्तिक विधी कहते हैं याद रखेगा कौनसी विधी वयक्तिक विधी किसी विवाहिता मुस्लिम इस्त्री द्वारा इसलाम धर्म का परितियाग स्वताह उसके विवाह का विच्छेद नहीं करा देगा ठीक तो ऐसा प्रावधान मुस्लिम विवाह विच्छेद अधिनियम की किस धारा के अंतरगत किया गया है धारा चार में ठीक किस धारा में धारा चार में ठीक क्वेशन नम्बर 11 कहता है किसी हिंदू विवाहिता इस्त्री द्वारा बिना विवाह भंग किये मतलब कोई हिंदू विवाहिता इस्त्री है उसने बिना विवाह भंग किये बिना विवाह तोड़े ठीक हिंदु विवाहिता है इस तरही है और उसने बिना विवाह भंग किये जो है इसलाम धर्म ग्रहन करके और दूसरा विवाह मुश्लिम पुरुष से कर लेती है यह कर लेना उसे दूई विवाह का दोशी बताता है ठीक तो ऐसा निमलिकित में से किस वाद में निर्डित हुआ है तो याद रखिए गए यह वाद नंदी बनाम क्राउन वाद में किस में नंदी बनाम क्राउन वाद में ठीक है इंपोर्टन कोईशन है 11 आपको याद रखना होगा इंपोर्टन कोईशन है ठीक तो कौन सा वाद है वह या नंदी बना क्राउन वाद में क्षीन नंबर 12 कहता है मुस्लिम विदी के आधुनिक स्रोत है तो याद रखिएगा आधुनिक स्रोत जो है मुस्लिम विधी के एक विधायन होता है और न्याय निरड़यन होता है ठीक है विधायन और नियाय निरणयन ये दो जो है विधायन और नियाय निरणयन ये दो जो है आधुनिक स्रोत हैं मुस्लिम विधी के क्वेशन नमबर 13 कहता है कि मुस्लिम विधी में स्रोत के रूप में कियास कियास को अत्यधिक महत दिलाने का स्रेय किसको जाता है मतलब कहा गया है कियास इसको मैं यलो से करे दे रहा हूँ कियास को अत्धिक महत दिलाने का सरे किसको जाता है तो अबू हनीफा को किसको जाता है सरे अबू हनीफा को जाता है सरे और question number 14 कहता है कि कियास ठीक कियास से related ये भी question है Q4, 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 Q कहता है कि इजमा इसको मैं यलो से कर देता हूं इजमा को किस स्रेणी के अंतरगत विभाजित किया जा सकता है तो पैगंबर के साथियों का इजमा ठीक फिर जनता का इजमा और फिर विधी बेताओं का इजमा ठीक है इतनी स्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है इजमा को पैगंबर के साथियों का इजमा हो गया फिर जनता का पबली का इजमा फिर विधीवेताओं का इजमा अधिवक्ताओं का इजमा कहिए ठीक तो इतने इजमा है इतने में विभाजित किया जा सकता इजमा को इतनी स्रणियों में ठीक 16 number question करता है इजमा का साब्दिक अर्थ क्या है तो एक मत का होना ये कहिए आप ठीक है या फिर एक मत होना बात वही हुई ठीक है लेकिन बच्चे डाउट में आ जाते हैं तो एक मत का होना या एक मत होना ठीक है दोनों सही है इजमा का साब्दिक अर्थ है एक मत का होना ठीक है question number 17 कहता है हदीश के बारे में कहा गया यहाँ पर important question है इसको मैं यलोश कर देता हूँ question में हदीश को किस स्रेंडी के अंतरगत विभाजित किया जा सकता है तो अब यहाँ पर हदीश के बारे में पूछा गया है कि इसको किस स्रेंडी के अंतरगत विभाजित किया जा सकता है ठीक तो याद रखेगा अहादिश ए मुतवातिर फिर अहादिश ए मसुहूर फिर सुन्नत उल्तकरीर ठीक है इन स्रेंडियों में हदीश को विभाजित किया जा सकता है सुनना सब्द से तातपर है उन आचरणों से जिन्हें एंसर को मुझे यलो कलर ही करना है ताकि आप लोगों को समझ में आए और दिखे भी साप साप ठीक है तो उन आचरणों से जिन्हें मुहम्मद साहब ने स्वयम अपनाया था ठीक है सुनना सब्द से तातपर है उन आचरणों से जिन्हें मुहम्मद साहब ने स्वयम अपनाया था ठीक है चलिए क्वेशन नंबर 20 की बात करते हैं क्वेशन नंबर 20 कहता है कुराण कोकिस नाम से भी संबोदित किया जाता है मतलब कुरान के और भी नाम है और भी नाम से भी संबोधित करते हैं ठीक तो कुरान को बताना है आपको यहाँ पर question में पूछा गया है कि कुरान को किस नाम से भी संबोधित किया जाता है तो कुरान मजीद भी कहते हैं कुरान सरीफ भी कहते हैं और अलकिताब भी कहते हैं याद रखिएगा इन तीन नाम से और भी जाना जाता है कुरान को कुरान मजीद भी बोलते हैं कुरान सरीफ भी बोलते हैं और अलकिताब बोलते हैं इसको कुरान को तो इन नाम से भी संबोधित किया जाता है कुरान को question number 21 21 कहता है कि कुरान जो है कुरान जो है वो मुश्लिम बिदी का शर्वच श्रोत है तथा जिसका साब्दिक अर्थ है तो इसका साब्दिक अर्थ क्या है कुरान का पढ़ना या उच्चारित करना कुरान का साब्दिक अर्थ है पढ़ना या उच्चारित करना question number 22 कहता है खुदा द्वारा घुदा द्वारा जबराल के माध्यम से पैगंबर महम्मद को शंबोधित सम्मादो का चरसा शंग्रह किसमे है तो भैया किसमे है कुरान में है याद रखेगा important question है बहुत ही important question है question number 23 कहता है मुस्लिम बिदी का परंपरागत श्रोत है तो मुस्लिम बिदी के श्रोत जो परंपरागत श्रोत हैं वो कुरान भी है सुन्नत और हदीश भी है और इज्मा और कियास भी है ठीक है ये सभी जो है मुस्लिम बिदी के परंपरागत श्रोत है याद कर लीजिएगा क्वेशन नमबर 24 कहता है मुस्लिम इदी के विकास की प्रक्रिया किस काल खंड से होकर गुजरी है तो आपको काल खंड बताना है कुरान उतरने का काल और खिलाकत का खिलाफत का काल यहाँ पे कत नहीं है फत है फाफल है ठीक है तो खिलाफत का काल गलत लिग गया है यहाँ पे टाइप करने में तो खिलाफत का काल ठीक है तो इतने कालखंडों के नाम से होकर गुजरती है तो यहाँ पर कुरान उतरने का काल हो गया खिलाफत का काल हो गया और हदीसों के संकलन का काल हो गया यह सारे मुस्लिम इदी के विकास की प्रक्रिया जो है के जो है काल खंड से होकर गुजरी है कुरान उतरने का काल खिलाफत का काल और हदीसों के संकलन का काल ठीक है तो यह 24 questions थे और इनके answer थे ठीक है इनको आप तयार कर लीजिए ठीक है और अब हम आप से next video में मिलेंगे और अपने दोस्तक करें और वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए है और अभी सब्स्राइब नहीं किया है तो सब्स्राइब कर लीजिए और notification